नमस्कार दोस्तों, आज हम बात करेंगे VAT के बारे में। VAT का फुल नेम होता है दोस्तों आपके पास Value Added Tax, और जो Value Added Tax है आपका वो एक टाइप ऑफ इनडायरेक्ट टैक्स है, क्योंकि ये कोई सीधा गवर्नमेंट को पे नहीं कर रहा है। ये आपके पास एक तरह से जो थर्ड पर्सन है, थर्ड पर्सन के थ्रू आपका ये टैक्स दिया जाता है, तो इसलिए इस टैक्स को बोला जाता है इनडायरेक्ट टैक्स। ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टैक्स होता है जो कि किसी भी कंट्री के जीडीपी ग्रोथ में बहुत ही महत्वपूर्ण रोल प्ले करता है, बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। ये लाइन भी मेंशन है आपके पास, it's important type, it is a important type tax which plays an important role in GDP of any country. जैसे फॉर एग्जांपल हमारे देश की जीडीपी को इंप्रूव होने में आपके पास VAT जो लगाया जाता है, क्योंकि आपके पास ये जो टैक्स लगाया जाता है ये गुड्स और सर्विसेज पे लगाया जाता है, तो आपके पास जो गुड्स और सर्विसेज हैं उन पे लगता है, तो ये आपका जीडीपी को डेफिनेटली इंप्रूव करता है, ग्रो करता है। ये आपके पास जो मैन्युफैक्चरर है वो डायरेक्ट तो एक तरह से टैक्स दे रहा है, लेकिन अगर हम लोग उसमें बात करें तो वो एक इनडायरेक्ट वे होता है। और इनडायरेक्ट वे के पीछे बेसिक रीजन बिहाइंड रीजन क्या होता है आपके पास कि रियलिटी में जो सारा टैक्स का बर्डन है वो आपके पास कंज्यूमर पे पड़ता है। कंज्यूमर इसको लगभग कंप्लीटली पे कर देता है, तो इसलिए मैन्युफैक्चरर पे इसका कोई इंपैक्ट नहीं पड़ता। मैन्युफैक्चरर जो भी लेके आया रॉ मटेरियल, रॉ मटेरियल पे टैक्स दिया, या फिनिश्ड प्रोडक्ट उसने बेचा तो फिनिश्ड प्रोडक्ट उसने जब बेचा तो उस पे भी उसने टैक्स दिया। तो वो सभी जब उसकी डिफरेंस जो फाइंड करते हैं, जब हम लोग डिफरेंस उसका निकालते हैं तो वो आपके पास VAT आ जाता है कि उसने कितने में मैन्युफैक्चर किया था और वो फिर कितने में उसको बेच रहा है, तो वो जो बीच का डिफरेंस है वो पे कर रहा है। लेकिन जब ये कंज्यूमर तक कंप्लीटली पहुंच रहा होता है तो और वो जिस कॉस्ट में उसको बेचता है तो उसके अकॉर्डिंग वो पूरी कॉस्ट जो उसको देनी होती है वो कंप्लीट निकाल लेता है अपनी। तो इसलिए वो एक इनडायरेक्ट मेथड हो गया, क्योंकि वो तो पे ही नहीं कर रहा, वो तो अपना केवल प्रॉफिट ऑफ मार्जिन जो है वो मैक्सिमम ले रहा है। तो इसलिए आपके पास इन पूरी अबाउ जो थिंग्स हमने जो रीड की अभी, इनकी रीडिंग के अनुसार पढ़ते हैं कि आपके पास इसकी प्रॉपर डेफिनेशन क्या होगी। So now we define the value added tax. It is a type of tax which levied or imposed on goods and services. जो आपके पास गुड्स और सर्विसेज के लिए लगाया जाता है वो आपका एक VAT टैक्स है। इसका मीनिंग क्या है आपके पास? The tax impose on price of product. जो आपके पास प्रोडक्ट के प्राइस हैं और जो सर्विसेज हैं उसके हर एक स्टेज पे आपका जो टैक्स लग रहा है वो आपके पास और फाइनल जाके कंज्यूमर पे पहुंच रहा है, कंज्यूमर तक पहुंच रहा है। तो वो कहता है कि जो भी सब टैक्स लग रहा है वो आपके पास VAT टाइप का टैक्स है। लेकिन डायरेक्ट जो सीधा सीधा गवर्नमेंट को दे रहा है वो आपका कौन दे रहा है? जो मैन्युफैक्चरर था वो मैन्युफैक्चरर दे रहा है, लेकिन इनडायरेक्ट वे में कंज्यूमर ही पे कर रहा है, क्योंकि ये इसका बहुत ही बड़ा डिसएडवांटेज होता है कि ये सारा जो बर्डन पड़ता है, पूरा का पूरा कंप्लीट जो बर्डन पड़ता है वो इसका कंज्यूमर पे पड़ता है, क्योंकि कंज्यूमर उस पर इतना टैक्स देके खरीदता है उस चीज को कि जो मैन्युफैक्चरर था उस पर उसका इंपैक्ट नहीं पड़ता।
क्योंकि ये एक स्टेज के थ्रू आता है कि सबसे पहले रॉ मटेरियल लाए, वो रॉ मटेरियल लाने के बाद फिर आगे गया, आगे फाइनल फिनिश प्रोडक्ट बना, सेलर, रिटेलर, तो इस तरह से जो कंप्लीट सीक्वेंस है लास्ट में आपका कंज्यूमर के पास पहुंचता है। तो वो जो मैन्युफैक्चर हुआ था और जो आपका मैन्युफैक्चरर ने उसको बेचा था रिटेलर्स को, और फिर आपके पास वो जो सेल्स के थ्रू होते हैं और कंज्यूमर के पास आया, तो उन्होंने इतने प्राइसेस बढ़ा दिए थे कि वो पूरा कंप्लीट बर्डन कंज्यूमर पे ही पड़ता है। तो सिंपल वे में आपके पास एक ये ब्लॉक डायग्राम के द्वारा बताया गया है कि किस तरह से आपके पास वो कंज्यूमर के पास पहुंच रहा है और किस तरह से जो रॉ मटेरियल आपके पास वो आपका स्टार्टिंग जो फर्स्टली जो भी मैन्युफैक्चरर है वो लेके आता है, वो लेके आता है तो उस पर वो अपना टैक्स पे करता है। जैसे फॉर एग्जाम्पल कोई कॉटन है, मान लीजिए कोई कपड़ा बनाने वाली इंडस्ट्री है, तो वो कॉटन खरीद के लाया, तो कॉटन खरीद के लाया तो उस पर उसने अपना टैक्स पे किया, फिर वो ट्रांसफॉर्मेशन प्रोसेस हुआ, फिर फिनिश्ड प्रोडक्ट बेचा। अब फिनिश्ड प्रोडक्ट जब वो बेच रहा है तो भी वो आपके पास उसको टैक्स पे करके ही बेच रहा है, तो वो उसने आगे बेचा, फिर रिटेलर्स आ गए, फिर वो अपना इंप्रूव करते हुए और फाइनली वो कंज्यूमर के पास जाएगा। तो जो मैन्युफैक्चरर था उसका जो खर्चा जो उसने पे किया था रॉ मटेरियल पे टैक्स वो, और जो फिनिश्ड प्रोडक्ट लास्ट में जो दिया वो, वो आपके पास जो बीच का डिफरेंस होता है वो आपके पास होता है VAT, Value Added Tax. और ये जब सभी के हाथों में से पहुंचते हैं और फाइनल जब कंज्यूमर के पास जाता है तो वो जो टैक्स उसने पे किया था मैन्युफैक्चरर में, मैन्युफैक्चरर ने, वो आपके पास कम पड़ जाता है, जबकि कंज्यूमर के ऊपर उसका बर्डन बहुत ज्यादा पड़ जाता है। जैसे फॉर एग्जाम्पल समझाया हुआ है कि एक पर्सन है वो आपके पास रॉ मटेरियल लेके आया, मान लो कपड़ा बना रहा था वही कि रॉ मटेरियल लेके आया वो दस हजार रुपए में, और उसने आठ परसेंट जो टैक्स है वो पे कर दिया उसके लिए। जब उसने फाइनल प्रोडक्ट किया तो उसने वो उसको चालीस हजार रुपए में बेच रहा है, और चालीस हजार रुपए में जब उसको बेच रहा है तो भी वो पे कर रहा है आपके पास मान लो आठ परसेंट टैक्स के हिसाब से। तो जो बीच का उसका डिफरेंस आ रहा है, ही pay the difference of these two for VAT to the government, यानी गवर्नमेंट को आपके पास इन दो के बीच का जो डिफरेंस है वो सीधा सीधा डायरेक्ट वे में पे कर रहा है, लेकिन बर्डन कौन उठा रहा है उसका, कंज्यूमर उठा रहा है। तो ये था दोस्तों आज आपका value added tax. Thank you दोस्तों।